Hello everyone, welcome back to my channel. This is Priyanka और आज हम बात करेंगे अपने EVS NCERT Hindi notes के बारे में, यानी कि जो हमारे पर्यावरण अध्ययन के जो नोट्स हैं वो आपकी हिंदी भाषा में है, आपको और बेहतर बनाने के लिए। तो पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत आज हम बात करेंगे कुछ पक्षियों के बारे में, कुछ जानवरों के बारे में जो हम एनसीईआरटी किताब के द्वारा बच्चों को समझाने का प्रयास करते हैं। तो चलिए वो भी डिस्कस कर लेते हैं जो हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। पॉइंट नंबर हम पहले की शुरुआत करते हैं। ज़्यादातर पक्षी अपनी गर्दन बहुत ज़्यादा हिलाते हैं, जिससे पक्षी अपनी गर्दन घुमाकर आसपास देख सकते हैं, क्योंकि इनकी आंखों की पुतलियां घूम नहीं सकती हैं। आपने स्वयं देखा होगा कि ज़्यादातर पक्षी क्या करते हैं, अपनी गर्दन बहुत ज़्यादा घुमाते हैं, हिलाते हैं, क्योंकि वह आसपास देखने का प्रयास करते हैं, क्योंकि इनकी जो आंखों की पुतलियां होती हैं वह घूम नहीं सकती हैं। ठीक है, मुख्य कारण इसका यही है। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करेंगे, बाज और गिद्ध जैसे पक्षी हमसे चार गुना ज़्यादा दूर से देख पाते हैं। अगर आपके क्वेश्चन में आ जाए कि निम्नलिखित में से कौन से ऐसे पक्षी हैं जो हमसे चार गुना अधिक देख लेते हैं, तो आपको याद रखना है बाज और गिद्ध। अब चार गुना का मतलब ही समझ लेते कि चार गुना का मतलब क्या है। कहने का मतलब ये हुआ कि जब हम कोई भी चीज़ दो मीटर की दूरी से देखते हैं तो वही चीज़ यह पक्षी आठ मीटर की दूरी से देख लेते हैं। सिंपल सी बात है कि अच्छा, इस तरीके से को क्वेश्चन मॉडिफाई होके आ सकता है कि ऐसी मतलब पक्षियों के बारे में बताएंगे, निम्नलिखित में से ऐसे कौन से पक्षी हैं जो चीज़ हमें दो मीटर की दिखाई देती है वही चीज़ यह पक्षी आठ मीटर की दूरी से देख लेते हैं। तो, तो भी आपका आंसर क्या हो जाएगा, बाज और गिद्ध। ठीक है, अब हम बात करेंगे अपने नेक्स्ट पॉइंट की। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, जब पक्षी दोनों आंखें एक ही चीज़ पर केंद्रित करते हैं तो उन्हें चीज़ की दूरी का एहसास होता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करेंगे, जब अलग-अलग चीज़ों पर केंद्रित करते हैं तो उनके देखने का दायरा बढ़ता है। आपको दोनों पॉइंट एक जैसे लग रहे होंगे, लेकिन दोनों पॉइंट को अगर आप बारीकी से समझें तो उनमें अंतर है। देखिए, जब पक्षी दोनों आंखें एक ही चीज़ पर केंद्रित करते हैं तो उन्हें चीज़ की दूरी का एहसास होता है। चीज़ का मतलब ये हुआ कि जैसे, अ, आप कोई शिकारी है या कोई ऐसे शिकारी पक्षी हैं जो उनका शिकार करना चाहते हैं, तो वह उस चीज़ पर एक ही चीज़ पर केंद्रित करते हैं तो उन्हें डिस्टेंस का एहसास होता है कि वह उनकी दूरी से कितनी दूराई पर है। नेक्स्ट बात करेंगे हम, अगर जब वह अलग-अलग चीज़ों पर केंद्रित करते हैं तो उनके देखने का दायरा बढ़ जाता है। दोनों बातें अलग-अलग हैं कि जब वह अलग-अलग चीज़ों पर केंद्रित करते हैं तो उनके देखने का दायरा बढ़ता है, और जब दोनों आंखें एक ही चीज़ पर केंद्रित रहती हैं तो उन्हें जो मतलब किसी भी वस्तु है या फिर कोई शिकारी है या शिकारी पक्षी है, शिकारी जानवर है, तो उन्हें उनकी दूरी का एहसास होता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे अपने अगले पॉइंट की। तो ज़्यादातर पक्षियों की आंखें उनके सिर के दोनों तरफ होती हैं। इससे पक्षी एक ही समय में दो अलग-अलग चीज़ों पर नज़र डाल सकते हैं। कितना अच्छा पॉइंट दिया है हमारी एनसीईआरटी किताब में, बच्चों को हमें समझाना है, ठीक है। ज़्यादातर पक्षी क्या करते हैं, अपनी ज़्यादातर पक्षियों की आंखें जो होती हैं उनके सिर पर होती हैं। इसका मुख्य कारण क्या होता है, वह एक ही समय में दो अलग-अलग चीज़ों पर नज़र डाल सकते हैं। अच्छा, बच्चों को समझाने से पहले पहले चीज़ों को हमें समझना होगा। अगर हमारे एग्जाम में आ जाता है तो एक एक लाइन को आप समझिए। ये सारी क्या है, बच्चों के किताब है जो हमारी एनसीईआरटी, उसी में दिए हुए पॉइंट हैं जो हमसे अक्सर सीटेट एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे, जब यह बिल्कुल सामने देखते हैं तब इनकी दोनों आंखें एक ही चीज़ पर केंद्रित होती हैं। यानी कि जब ये बिल्कुल सामने देखेंगे तब इनकी दोनों आंखें एक ही चीज़ पर केंद्रित होती हैं, ठीक है। अगला पॉइंट है, अगले पॉइंट की तरफ हम बढ़ेंगे। अलग-अलग खतरों के लिए अलग-अलग आवाज़ें निकालते हैं ये जानवर और पक्षी। जैसे उड़कर आने वाले दुश्मन के लिए एक अलग तरीके की आवाज़ और ज़मीन पर चलकर आने वाले जो दुश्मन होते हैं उनके लिए अलग तरह की आवाज़, ठीक है। इसको हम समझते हैं अगले पॉइंट से। जैसे कि हमारा जंगल में ऊंचे पेड़ों पर बैठा लंगूर पास आती मुसीबत जैसे शेर चीता को देखकर एक खास आवाज़ निकालकर और अपने साथियों को भी संदेश देता है। इस काम के लिए पक्षी भी कुछ अलग तरह की खास आवाज़ें निकालते हैं। तो यानी कि जो दुश्मन होते हैं इन लोगों के, उन लोगों को आगाह करने के लिए अपने साथियों को इनके पास एक हुनर होता है जो अलग-अलग तरीके की आवाज़ निकालते हैं, जिससे आपस में इनका संदेश देते हैं, ठीक है। अगले पॉइंट की हम बात करेंगे, जैसे मछलियों में भी ये चीज़ होती है। मछलियाँ क्या करती हैं, खतरे की चेतावनी एक दूसरे को बिजली तरंगों से देती हैं, ठीक है। तो मछलियों में भी ये खासियत होती है, वे बिजली के तरंगों से द्वारा चेतावनी देती हैं। इसको समझेंगे और हम बेहतर एक अगले पॉइंट से, ठीक है। जैसे कि आपको याद होगा कि सन 2004 की अगर हम बात करें, सन 2004 में आई सुनामी से कुछ समय पहले जानवरों के अजीब व्यवहार और उनके द्वारा दी गई चेतावनी वाली आवाज़ों को अंडमान और निकोबार की एक खास आदिवासी प्रकार इस जाति के लोग सुनामी के कहर से अपनी जान बचा पाए। ठीक है, कहने का मतलब ये हुआ कि अगर सन 2004 की हम बात करें तो सन 2004 में जो हमारी सुनामी आई थी उस समय क्या किया था, कुछ जानवरों के अजीब व्यवहार थे और जिससे वो चेतावनी देना चाहते थे और इन आवाज़ों को अंडमान निकोबार जी की जो एक खास आदिवासी प्रजाति थी उन्होंने इनको समझ लिया था, जिससे अपना इलाका उन्होंने खाली कर दिया था। इस प्रकार इस जाति के लोग सुनामी के कहर से अपनी जान बचा पाए। ठीक है, तो ये था हमारा खास पॉइंट। तो सांप के भी कान नहीं होते, जैसे कि आप सभी जानते हैं, वह ज़मीन पर हुए कंपन को ही सुन पाता है। तो ये जो हमारा पाठ है, बेसिकली हम इस पाठ के द्वारा बच्चों को ये समझाने का प्रयास करते हैं कि जानवर किस तरीके से विभिन्न प्रकार के व्यवहार करते हैं और उन व्यवहारों का क्या उद्देश्य होता है, क्या वह अपने साथियों को समझाने का प्रयास करते हैं। अच्छे लगे हो तो आप ज़रूर इसको नोट करके ज़रूर रखिएगा, क्योंकि आने वाले एग्ज़ाम में आपको किस तरीके से भी पूछ सकते हैं। ठीक है, तो हम बात करेंगे अब अपने आने वाले टॉपिक के बारे में। हम ऐसे ही आपके लिए और NCERT टॉपिक से जो इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं वो हम लाते रहेंगे। और तब तक के लिए शुक्रिया, बाय बाय। एंड अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching this video.